कोर्या की टाप पांच ऐसी चाय जो हर भारतिय को पीने के लिए में ज़रू कहूंगा शिखे मुझे ऐसा लगता है कि इसे मीठे चावल के रस के रूप में सोचना गलत नहीं होगा या यू कहें मीठे चावल का जूस अगर आप भोजन के बाद एक गिलास इसे पीते हैं तो आपकी पाचन सक्ती बेहद ही अच्छी हो जाती है इसका मीठा और चावल का स्वाद लाजवाब होता है आप इसे कहीं भी बैट कर पी सकते हैं अपनी कार में घर में कहीं पर भी एक ऐसी चाय है जिसे आप पीने के बाद बहुत ही ठंडा महसूस करते हैं कई विदेशी लोग इसे ठंडी शिकंजी चाय की तरह भी पीते हैं ऐसा लगता है कि आप पानी के चावल का हलवा खा रहे हैं और सोचते हैं कि एक अद्बुद सी चाय है जो आपको हमेशा ठंडा और मिठास दिलाती है यदि आप भोजन के बाद इस ठंडे शिक्खे को पीते हैं तो सही माईने में आप अपने शरीर को मिठास और लाजवाब टेस्ट से अवगत कराते हैं कई कोरियाई परमपरिक चाय हैं लेकिन उन सब में ठंडी चाय में एक ही चाय है जिसे शिक्खे कहते हैं शिक्खे चाय को हर को भी पसंद करता है बच्चे, वेस्क, बुढ़े ये सब को पसंद आती है और इसका मीठा स्वाथ तो मुझे भी बेहत पसंद है और या कहूं ये अगर आप पीते हैं तो आपको भी बेहत पसंद आएगा शिक्खे अपने आप में बहुत थंडक देने वाली शिकन जी जैसी चाय है